Andaman Nicobar के दर्जनों द्वीपों में जो लाखों लोग बसे हैं, उन सब के लिए तो अहम है ही। Andaman Nicobar के दर्जनों द्वीपों में जो लाखों लोग बसे हैं, उन सब के लिए तो अहम है ही, पूरे देश के लिए भी महत्वपूर्ण है। साथियों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नमन करते हुए करीब डेढ़ वर्ष पहले मुझे submarine optical fibre cable connectivity परियोजना के शुभारंभ का अवसर मिला था। मुझे खुशी है कि अब इसका काम पूरा हुआ है और आज इसके लोकार्पण का भी सौभाग्य मुझे मिला है। Chennai से Port Blair, Port Blair से लिटिल अंडमान और Port Blair से स्वराज द्वीप तक Andaman Nicobar के एक बड़े हिस्से में ये सेवा आज से शुरू हो चुकी है। मैं Andaman Nicobar के लोगों को इस सुविधा के लिए अनंत अवसरों से भरी इस कनेक्टिविटी के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं, शुभकामनाएं देता हूं। स्वतंत्रता दिवस से पहले ये अंडमान के लोगों के लिए एक प्रकार से 15 अगस्त के पूर्व इसी सप्ताह एक स्नेह भरे उपहार की तरह ये अवसर मैं देखता हूं। साथियों, समंदर के भीतर करीब 2300 किलोमीटर तक केबल बिछाने का ये काम समय से पहले पूरा करना ये अपने आप में बहुत प्रशंसनीय है। गहरे समंदर में सर्वे करना, केबल की क्वालिटी मेंटेन रखना, विशेष जहाजों के जरिए केबल को बिछाना ये आसान नहीं है। ऊपर से ऊंची ऊंची लहरें, तूफान और मानसून की रुकावट। जितना बड़ा ये प्रोजेक्ट था, उतनी ही विराट चुनौतियां भी थी। ये भी एक वजह थी कि बरसों से इस सुविधा की जरूरत महसूस होते हुए भी इस पर काम नहीं हो पाया था, लेकिन मुझे खुशी है कि सारी रुकावटों को किनारे करके इस काम को पूरा किया गया। यहां तक कि कोरोना जैसी आपदा,
That's the Indian Prime Minister Narendra Modi addressing the nation, announcing the inauguration of the submarine optical fiber cable in Andaman and Nicobar, Nicobar Islands.
जिसके कारण एक प्रकार से बहुत सी चीजें प्रभावित बहुत सी चीजें ठप
And uh, now this ensures high-speed broadband connectivity to the Indian territory in the Bay of Bengal. It ensures fast and re reliable mobile and landline telecom services and the delivery of e-governance, telemedicine and tele-education.
देश के इतिहास, वर्तमान और भविष्य के लिए
Prime Minister also highlighting the challenges in undertaking such an endeavor.
इतने महत्वपूर्ण स्थान को वहां।